हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबों का आपके अपने चैनल Siddhartha Education Point पर। दोस्तों आज हम लोग क्षेत्रमिति से जुड़ा हुआ जो Previous Year Question का video चल रहा था उसके सेकंड पार्ट में है और आज का जो video होगा वो आपका सीएचएसएल 2019-20 और एनटीपीसी में पूछा गया 2020 का जो एग्ज़ाम था, इन दोनों एग्ज़ाम में पूछे गए सारे सवाल का video होगा। तो आप सारे क्वेश्चंस को ढंग से देखें और देखिए कि बड़ा से बड़ा क्वेश्चन को भी आप पाँच से सात सेकंड में सॉल्व कर सकते हैं। जैसे कि ये सवाल आपके सामने जो लिखा गया है, ये सवाल अगर आप प्रोसेस से बनाते हैं तो एक से डेढ़ मिनट तक आपको खर्चा करना होगा, लेकिन मैं जो ट्रिक आपको बताऊंगा ये सवाल आपको पाँच से सात सेकंड में आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों देर नहीं करिए, video को स्टार्ट करेंगे तो आप उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन कुछ इस प्रकार दिया है कि त्रिभुज एबीसी में एबी और एसी भुजाओं पर दो बिंदु क्रमशः डी और ई इस प्रकार हैं कि DE समांतर, ये समांतर का चिन्ह होता है, DE समांतर बीसी और एडी बटा बीडी बराबर तीन बटा चार है। समलंब चतुर्भुज डीईसीबी का क्षेत्रफल का त्रिभुज एबीसी के क्षेत्रफल के अनुपात का क्या होगा। यहाँ पर होगा के नहीं, यहाँ पर से हो जाएगा, से अनुपात क्या होगा। ये चार आपके ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें एक जिक्र किया गया है समलंब चतुर्भुज का और इसमें हमको निकालना होगा त्रिभुज का क्षेत्रफल, यानी इसमें कम से कम हमको दो स्टेप में काम करना होगा तभी ये क्वेश्चन सॉल्व होगा अगर हम प्रोसेस से जाते हैं तो। तो मैं आपको जो ट्रिक बताने वाला हूं दोस्तों, वो ट्रिक आप ध्यान दीजिएगा कि उस ट्रिक पे कैसे काम करेंगे। लेकिन उससे पहले एक बार आप जरा इसका आकृति देख लीजिए, क्वेश्चन क्या कहता है। देखिए ये एक त्रिभुज है एबीसी और एबी और एसी के यहां और यहां दो बिंदु है, नाम क्या है डी और नाम क्या है ई। देखिए डीई पैरेलल बीसी हो गया, देखिए डीई पैरेलल बीसी हो गया, थोड़ा टेढ़ा हो गया ये डीई पैरेलल बीसी, और ये दिया हुआ है तीन बटे चार एडी बटे बीडी, एडी बटे बीडी तीन बटे चार, तो यहां से यहां पूरा कितना हो जाएगा सात। तो दोस्तों अब इस क्वेश्चन को बनाने के लिए हमको दो स्टेप में काम करना ही होगा, क्योंकि ये आपका समलंब हो जाएगा और ये पूरा आपका एबीसी है। तो मैं आपको जो ट्रिक बता रहा हूं आप उस ट्रिक को ध्यान से देखिए। ट्रिक में जब भी ऐसा क्वेश्चन दिया जाए तो आपको ये जो भिन्न का मान दिया हुआ है, ठीक है, तो उसमें क्या करेंगे आप, जब समलंब का निकालेंगे पहले, तो समलंब का निकालने के लिए देखिए ये पूरा समलंब तो है नहीं, ये इतना समलंब है, तो पूरा करने के लिए चार तीन सात, सात का स्क्वायर माइनस ऊपर जो दिया हुआ है तीन का स्क्वायर, ध्यान दीजिएगा पूरा जोड़ करके चार तीन सात का स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर, देखिए पूरे में से हम इसको हटा करके ये वाला भाग ले आ रहे हैं। और नीचे क्या करना होगा, नीचे चूंकि क्या बोला है त्रिभुज ए बी सी का, तो उसमें पूरे सात का स्क्वायर, तो ये दोस्तों कितना उनचास में नौ गया तो ये चालीस और सात सत्ते उनचास, तो ये आपका उत्तर आ गया ऑप्शन नंबर सी। अब बताइए कि इस क्वेश्चन में कितना समय लगेगा आपको, पांच से सात सेकेंड काफी है, ठीक है। तो आप सवाल देख करके डरने डरिए नहीं, आप ट्रिक को याद रखिएगा, क्योंकि एग्जाम में ये सब सवाल आपको हमेशा टाइम किल कराएगा अगर आपको ट्रिक नहीं पता है तो, ठीक है। मजा आ गया, चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। तो दोस्तों ये भी क्वेश्चन पिछले क्वेश्चन के बिल्कुल सेम सेम है, और ये देखिए अगले दिन का ही एग्जाम में पूछा गया था। सीएचएसएल का जो पांच तारीख का जो एग्जाम था उन्नीस वाला, क्योंकि वो क्वेश्चन हम लोग चार तारीख वाला किए थे पिछला क्वेश्चन, और ये है पांच तारीख क्वेश्चन। देखिए बिल्कुल सेम सेम क्वेश्चन डाला गया है, केवल वैल्यू को चेंज किया गया है और ऑप्शन अलग है, ठीक है। तो आप इसको एक बार अटेम्प्ट कर लीजिए, हो सकता है कि आप में से कई लोगों का उत्तर भी आ गया होगा, ठीक है। आइए क्वेश्चन देखते हैं। त्रिभुज ए बी सी में ए बी और ए सी भुजाओं पर दो बिंदु क्रमशः डी और ई इस प्रकार है कि डी ई समांतर बी सी और ए डी बटा बी डी बराबर पांच बटे छह है। समलंब चतुर्भुज डी ई सी बी का क्षेत्रफल का त्रिभुज ए बी सी के क्षेत्रफल से अनुपात क्या होगा, ये आपके ऑप्शन है। तो दोस्तों ट्रिक क्या था, याद होगा आपको ट्रिक। ट्रिक था का सबसे पहले दोनों को जोड़ लीजिए, छह पांच ग्यारह का स्क्वायर माइनस ऊपर वाला स्क्वायर, ध्यान दीजिएगा दोनों को जोड़ के स्क्वायर माइनस ऊपर में जो मान है उसका स्क्वायर, और नीचे फिर क्या करना है छह पांच ग्यारह का स्क्वायर। तो 121 में 25 गया दोस्तों कितना होगा छियानवे, और नीचे 121, तो आपका ऑप्शन नंबर ए इसका उत्तर हो जाएगा। तो इस तरह के सवाल दिए गए हैं, तो ऐसे सवाल में आप प्रोसेस में बिल्कुल भी नहीं जाएं वरना फंसेंगे, ठीक है। शुरू करते हैं अगला क्वेश्चन। आइए दोस्तों अब हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं जो समचतुर्भुज से जुड़ा हुआ है। क्वेश्चन कहते हैं दोस्तों, उस समचतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या है जिसकी भुजा 10 सेंटीमीटर है और छोटा विकर्ण 12 सेंटीमीटर है। दोस्तों ये सवाल आपका रेलवे एनटीपीसी में भी गया है, ये एनटीपीसी में भी टपका था और ये आपका सीएचएसएल में भी टपक चुका है, ठीक है। और ये क्वेश्चन शायद आप लोग जो है सीजीएल में भी ऐसा क्वेश्चन देखते होंगे। तो आइए देखिए कि इसका अप्रोच क्या होना चाहिए हमारा, ठीक है। सबसे पहले तो आपको समचतुर्भुज का फिगर पता होना चाहिए। और दोस्तों जो भी समचतुर्भुज को नहीं पढ़े हैं, मैंने इस पर एक डिटेल्ड वीडियो बनाया है, इसके पूरे प्रॉपर्टीज, इसके क्वेश्चंस के साथ, तो आप वो वीडियो जाकर के देख लीजिए, लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। देखिए इसमें ये इसका छोटा विकर्ण होगा और ये इसका बड़ा विकर्ण होगा। तो ये छोटे विकर्ण का माप दिया हुआ है 12 सेंटीमीटर। तो समचतुर्भुज के विकर्णों का एक विशेषता होती है कि इसके दोनों विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं समकोण पे, ध्यान दीजिएगा, समद्विभाजित करते हैं समकोण पर। अगर ये पूरा 12 है तो ये 6 और ये 6 होगा दोस्तों, और इसकी भुजा 10 है, तो वैसे भी समचतुर्भुज के सभी भुजाएं आपस में समान होते हैं।
अब थोड़ा याद कीजिए आप लोग समकोण त्रिभुज के बारे में। समकोण त्रिभुज में मैंने आपको ट्रिपलेट पढ़ाया था, क्योंकि देखिए ये वाला भाग क्या हो जाएगा, समकोण त्रिभुज हो जाएगा, क्योंकि ये एक त्रिभुज हो गया जिसमें एक 90 डिग्री कोण है तो ये समकोण हो गया। तो ये 6 है और 90 के सामने की भुजा कर्ण अगर 10 है तो दूसरी भुजा 8 होगी, ठीक है। और अभी मैंने आपको क्या पढ़ाया कि सम समचतुर्भुज का जो विकर्ण होता है समद्विभाजित होता है, इसका मतलब अगर ये 8 है तो ये भी 8 होगा, यानी ये वाला विकर्ण बड़ी वाली कितनी हो गई, 16। अब समचतुर्भुज का जो एरिया होता है वो होता है एक बटा दो गुने पहला विकर्ण गुने दूसरा विकर्ण, सोलह, सॉरी यहाँ पर सोलह हो जाएगा, अठारह लिखा गया, सोलह। इसको छह से काटेंगे तो सोलह छह छियानवे, यानी आपका ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी। बस इतना ही करना था। इसलिए आपको प्रॉपर्टीज बहुत अच्छे से याद होना चाहिए। आप जा करके मेरे सारे वीडियोस को देख सकते हैं, सारे प्रॉपर्टीज को उतार लीजिए बढ़िया से कॉपी में, क्योंकि वो अगर रहेगा तभी क्वेश्चन फास्ट बनेगा, वरना आप रटते रह जाएंगे लेकिन क्वेश्चन नहीं बना पाएंगे, ठीक है। अगले को दोस्तों बिल्कुल पिछले क्वेश्चन के जैसा ये क्वेश्चन मैंने आपको दिया है, आप इसे अटेम्प्ट कर लें और देखिए कि आपका उत्तर कोई इसमें मिलता है कि नहीं।
क्वेश्चन में चलते हैं।
तब तक मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करता हूं। तो वीडियो को पॉज करिए और आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए, क्योंकि ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है। आज के सारे क्वेश्चन बहुत अच्छे अच्छे हैं, तो आप एक भी क्वेश्चन को छोड़िए मत। क्वेश्चन कहता है दोस्तों कि उस समचतुर्भुज का क्षेत्रफल सेंटीमीटर स्क्वायर में कितना होगा जिसकी भुजा 20 सेंटीमीटर और, और विकर्ण कितना है 24 सेंटीमीटर। तो देखिए आप अभी तुरंत पढ़े हुए थे कि समचतुर्भुज के जो विकर्ण होते हैं, थोड़ा उल्टा बन गया, समचतुर्भुज के जो विकर्ण होते हैं वो आपस में समद्विभाजित करते हैं। मान लेते हैं कि यही 24 है तो 24 है तो ये 12 और ये 12 हो जाएगा, इसकी भुजा 20 है तो सब साइड 20 हो जाएगा। और समकोण पे समद्विभाजित करता है तो इसका मतलब हमको ये निकालना होगा, तो हम कर सकते हैं अंडर रूट कर्ण का स्क्वायर माइनस एक जो दिया भुजा उसका स्क्वायर, तो ये हो जाएगा कितना हो जाएगा 400 माइनस एक सौ चौवालीस, ठीक है, कितना हो जाएगा 400 माइनस एक सौ चौवालीस। तो दोस्तों ये हो जाएगा आपका, तो यहाँ घटा गया 10 में 4 गया दोस्तों 6, यहाँ बचेगा 9 में 4 गया दोस्तों 5, यहाँ पर 3 में 1 गया 2, तो 256 अंडर रूट में है। और आपको पता है कि 256 किसका होता है स्क्वायर, 16 का। इसका मतलब ये भाग 16 तो ये भी भाग 16, तो ये 16 16 कितना दोस्तों 32। अब आप इसका एरिया निकाल सकते हैं आराम से, हाफ इंटू पहला वाला विकर्ण 12 दूना 24 और दूसरा वाला विकर्ण 16 दूना 32। आप यहां से काट सकते हैं, इसी को काट देते हैं 12, तो 12 दूना 24। ध्यान दीजिए पूरा गुना करने काम भी नहीं है यहाँ पर, आप इन्हीं की पूरा गुना करने पीछे लग जाओ और अपने टाइम को वेस्ट कर दो। यहाँ पे क्या करना है, 12 दूना 24, देखिए अंत में 4 केवल सी नंबर में है, क्यों आगे गुना करेंगे फालतू का, ठीक है।
बात समझ में आ रहा है? ठीक है, इस तरह से बनाओ तभी आपका क्वेश्चन सॉल्व होगा, वरना आप एग्जाम में घिसते रह जाओगे, पेपर खर्चा करते रह जाओगे और आपका क्वेश्चन छूट जाएगा, आप पंद्रह क्वेश्चन से भी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। ये अप्रोच आपके अंदर होना चाहिए, क्योंकि क्षेत्रमिति वाला जो सवाल है ये बहुत टेढ़ा टेढ़ा क्वेश्चन पूछता है। ठीक है, अगला आइए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों ये आपका जो है ये भी सीएचएसएल में पूछा गया है, 2019 का ही सवाल है। क्वेश्चन दोस्तों कहता है दो त्रिभुज ए बी सी और पी क्यू आर के क्षेत्रफलों का अनुपात तीन अनुपात पाँच है और उनके ऊंचाई का अनुपात पाँच अनुपात तीन है, तो त्रिभुज के आधार का अनुपात क्या होगा? ये सवाल कम से कम अगर आप सेट बनाते होंगे तो कई बार कम से कम दस सौ बीस बार क्वेश्चन देख चुके होंगे, और इसमें आप हर बार एक ही गलती करते हैं कि फॉर्मूला पहले फिट करते हैं, फिर हाफ हाफ आप काटते हैं, फिर आप वैल्यू पुट करते हैं, फिर क्रॉस गुना करते हैं। अब मैं आपको एक ट्रिक देने वाला हूं, आप ध्यान से देखिए कि वो ट्रिक क्या होगा कि आपका आधार का अनुपात कैसे निकलेगा विद इन टू थ्री सेकेंड। ठीक है, बस आप हमको लिखना पड़ रहा था कि आपको समझा सके हम। ठीक है, यही अनुपात दिया गया है, ये आपका एरिया का अनुपात है, ये आपका किसका अनुपात है, ये आपका अनुपात है हाइट का। और अगर आपको हाइट भी पूछा जाए, ध्यान दीजिए, अगर आपको हाइट भी पूछा जाए तो एरिया का अगर दिया रहे और आधार का अनुपात दिया रहे तो भी ये ट्रिक काम करेगा, इसलिए आप ये ट्रिक को याद रखिएगा। या तो आधार का अनुपात पूछे तो भी ये काम करेगा और हाइट का अनुपात पूछे तो भी ये काम करेगा। बस करना क्या है, यहां से यहां गुना करना है, यहां से यहां गुना करना है, तीन तीन नौ और पांच गुने पांच पच्चीस। एरो को ध्यान दीजिएगा, ये वाला एरो आगे मारे हैं तो ये वाला मान आगे होगा और ये वाला मान उधर गया है तो ये पीछे होगा पच्चीस, यानी आपका ऑप्शन नंबर बी उत्तर है नौ अनुपात पच्चीस। कितना समय लगा बताओ, दो से तीन सेकंड में कर सकते हैं अगर आपको पूरा प्रोसेस पता होता है तो। क्योंकि ये ट्रिक नया था इसलिए आपको समझाने में हमको थोड़ा समय लग गया, लेकिन आप इसको याद रखते हैं अगर तो दो से तीन सेकंड काफी है। वैल्यू को देखते ही यहाँ मार देंगे कि तीन तीन नौ और पाँच है पच्चीस, पचपन पच्चीस हो गया, काम खत्म है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका क्षेत्रमिति से है लेकिन परसेंटेज से जोड़ के दिया गया है। कहता है क्वेश्चन कि यदि आयत के प्रत्येक भुजा को 11% कम कर दिया जाए तो इसका क्षेत्रफल कितने प्रतिशत कम हो जाएगा। आप ध्यान दीजिएगा, आयत के प्रत्येक भुजा मतलब लंबाई को भी कम करना है और चौड़ाई, सॉरी लंबाई को भी कम करना है और चौड़ाई को भी कम करना है। ठीक है, अब कहता है कि इसमें से क्या उत्तर होगा कि इसका एरिया कितना परसेंट कम हो जाएगा। तो एरिया कैसे निकालें दोस्तों, एरिया होता है एल इंटू बी। इसका मतलब कि एरिया पे भी प्रभाव लंबाई के कमी से भी पड़ेगा और चौड़ाई के भी कमी से पड़ेगा। इसमें आप एक ट्रिक लगा दीजिएगा कि अगर यदि कमी हुआ है तो माइनस लिखिएगा ग्यारह परसेंट, यानी इसका ट्रिक होता है plus minus A plus minus B plus minus A B बटा एक सौ। ठीक है, मैं इससे भी अच्छा ट्रिक बताऊंगा कि मैं इसको बिना बनाए भी आंसर कर सकता था, लेकिन आप देखिए कि पहले प्रोसेस क्या होगा, मैंने ये भी ट्रिक क्या होगा और आंसर भी कैसे मारेंगे, ठीक है। तो ये माइनस दर्शाता है कमी को, प्लस दर्शाता है वृद्धि को, ठीक है, बढ़ोतरी को। तो पहले क्या हुआ है, 11% घटा है, फिर 11% घटा है, और ये ए और बी क्या दोस्तों पता है, ए लंबाई और बी चौड़ाई है, ठीक है। तो यहाँ क्या चिन्ह होगा, देखिए यहाँ जो होगा आपका माइनस माइनस प्लस, ध्यान दीजिएगा यहाँ का चिन्ह जो होता है इन दोनों चिन्ह के गुना करने से मिलता है। अब यहाँ ग्यारह ए बी, ए बी यानी ग्यारह गुने ग्यारह बटा एक सौ, ठीक है। अब क्या करिए, देखो इसको दोनों को जोड़िए, क्योंकि माइनस माइनस जुड़ता है तो ग्यारह दूनी कितना होगा दोस्तों, बाईस, ग्यारह कितना हो जाएगा बाईस, लेकिन माइनस में, और यहाँ प्लस एक सौ इक्कीस बटा एक सौ तो जाएगा one point two one, one point two one, ठीक है। तो 22 में एक पॉइंट दो एक घटेगा तो आपका उत्तर होगा इक्कीस पॉइंट सात नौ परसेंट, ठीक है। क्योंकि बड़ा वाला माइनस है छोटा वाला प्लस में है, तो इसका मान जो है घट करके माइनस में होगा, यानी कमी में होगा, जो हमसे पूछा गया है कितना कम हो जाएगा। अब देखिए इसका उत्तर, अगर यदि हमको ये प्रोसेस पता होता तो हम इसका उत्तर कितना स्पीड से मार सकते थे। देखिए दोनों बार कमी हुआ है, यानी कि ए और बी दोनों माइनस में लिखाएगा, यानी 11 और 11 दोनों पहले जुड़ेगा, यानी 22 होगा, और अगला ग्यारह सॉरी ग्यारह अगला जो होगा माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी कि घटेगा। तो पहले 22 उसमें फिर कुछ घटेगा, यानी आपका उत्तर जो होगा वो 21 के आसपास होता, इसलिए मैंने मैं इसका उत्तर डायरेक्ट मार सकता था, ठीक है। इसलिए अगर आपको थोड़ा ट्रिक का प्रोसेस पता होगा तो आप बहुत ऐसे सवाल होंगे एग्जाम में जिसको बिना बनाए भी आप टिक करके निकल जाओगे, और वही आपके एग्जाम के लिए रिजल्ट आपको दे करके निकलेगा, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो आइए दोस्तों अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं जो वृत्त से जुड़ा हुआ है। इस क्वेश्चन में थोड़ा थोड़ा कॉन्सेप्ट आपका जो है एडवांस मैथ में ज्योमेट्री का भी कुछ सेक्शन आपको देखना होगा, लेकिन चलिए जब क्वेश्चन लिख दिए तो इसको बना के दिखाते हैं कि ये क्वेश्चन कैसे आप बनाएंगे। ध्यान दीजिएगा आपके एग्जाम में ये तिर्यक उभयनिष्ठ रेखा, उभयनिष्ठ और स्पर्श रेखा से क्वेश्चन लगभग हर साल पूछता है, और ये क्वेश्चन आपका दो हज़ार उन्नीस का पूछा हुआ है जो सी एस एल अभी हाल में हुआ था, और 20 में जो एग्जाम हुआ था उसमें भी ये तिर्यक उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा से क्वेश्चन देखा गया था। तो आप देखिए कि वो क्वेश्चन कैसे बनेगा। कहता है कि प्रत्येक 2.5 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्तों के केंद्रों के बीच की दूरी 13 सेंटीमीटर है, तो तिर्यक उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा की लंबाई क्या होगी। देखिए मान लीजिए ये एक वृत्त है, ये एक वृत्त है, और इसकी त्रिज्या आपका 2.5 दिया हुआ है और इसकी भी 2.5 दिया हुआ है। इन दोनों के केंद्र के बीच की दूरी 13 दिया हुआ है और कहता है कि इन दोनों के उभयनिष्ठ तिर्यक स्पर्श रेखा, ये वाला यहां से यहां अगर हम खींचेंगे तो ये त्रिज्या हो जाएगा और यहां से यहां खींचेंगे तो ये भी त्रिज्या हो जाएगा। अगर इसका नाम हम ए और बी रख दें, यानी ये जो ए बी रेखा है इसी को हम तिर्यक उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा बोलेंगे, जिसकी लंबाई हमसे पूछी गई। ध्यान दीजिएगा, ये नहीं कहा गया था कि दोनों वृत्त आपस में स्पर्श करते हैं, ये नहीं कहा गया है, ठीक है। अब अगर इसका अगर हमको निकालना होगा लंबाई ए बी का, तो आप एक फॉर्मूला यानी एक ट्रिक याद रखिएगा, आप एक ट्रिक रखिएगा कि ए बी का फॉर्मूला निकालना होगा तो अंडर रूट ये जो डिस्टेंस है वो तेरह का स्क्वायर माइनस, ठीक है, आगे क्या करेंगे कि दोनों के जो त्रिज्या उसको जोड़ देंगे तो हाफ सॉरी ढाई जोड़ ढाई कितना जाएगा, पांच का स्क्वायर, ठीक है। तो ये दोस्तों होगा आपका अंडर रूट एक सौ उनहत्तर माइनस पच्चीस, यहां से घटाओगे तो आपका हो जाएगा एक सौ चौवालीस, जो कि होगा ऑप्शन नंबर बी बारह सेंटीमीटर, यानी कि ए बी की लंबाई कितनी हो जाएगी, बारह सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप इसको एकदम बिल्कुल याद रखेंगे, क्योंकि ज्योमेट्री जब मैं आपको पढ़ाऊंगा तो उसमें जब मैं आपको स्पर्श रेखा पढ़ाऊंगा तो वहां पर भी ये कॉन्सेप्ट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। वैसे भी स्पर्श रेखा से हर बार क्वेश्चन पूछता है। दोस्तों वीडियो को जितना हो सके फैला दीजिए और अगर आपको पसंद आया है तो जरूर कमेंट कीजिए और लाइक जरूर कीजिए दोस्तों। और अगला क्या आपको वीडियो चाहिए वो भी आप, आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, पढ़ते रहिए।